TARGET with alok के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। हम लोग बात करेंगे आज चैप्टर्स वेन डायग्राम पर। वेन डायग्राम को लेकर के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन तो निश्चित रूप से है आपके एमटीएस में आने के लिए। तो इस क्वेश्चन के लिए दो तरह से, दो पार्ट क्वेश्चन के होते हैं, दो तरह से पूछे जाते हैं, दोनों में से कोई भी एक तरह का क्वेश्चन पूछा जाए। सबसे पहले वेन आरेख के जो आरेख बनता है, डायग्राम बनता है, सबसे पहले हम डायग्राम पर बात करेंगे। जैसे देखिए, डायग्राम बेसिस हम बात किए न्याय वाक्य को भी, लेकिन न्याय वाक्य के डायग्राम और वेन के डायग्राम में थोड़ा सा अंतर होता है, और अंतर होता है अर्थ का। जहां पर न्याय वाक्य का सिर्फ शब्द से मतलब होता है, सिर्फ शब्दार्थ से मतलब होता है, भावार्थ से नहीं। लेकिन वेन डायग्राम में शब्द से भी अर्थ होगा, भावार्थ भी लिया जाएगा, हमारे सामाजिक परिवेश या हमारे सामाजिक रूप के अनुसार भी चीजों को सेम टू सेम जैसा हम अपने जीवन में मानते हैं उसी के आधार पर वेन डायग्राम के अर्थ देने होते हैं। वेन डायग्राम में तीन तरह के आरेख दिखाई देते हैं जो मूल स्वरूप हैं इसके। तो आप चाहें तो देखो, पहले सबसे पहले मूल स्वरूप को समझ लो, ताकि प्रश्न बनने वाले जो कंडीशंस आते हैं वेन डायग्राम का चुनाव करने में आपको दिक्कत आती है कि कैसे किया जाए कैसे ना किया जाए, बहुत आसानी के साथ और सिंपल तरीके से आप इसका चुनाव कर सकते हैं। तो सबसे पहले वेन डायग्राम में आरेख जो होते हैं वो हम तीन तरह से देख सकते हैं। जैसे पहले टाइप का हम कह सकते हैं, पहले टाइप का हम कह सकते हैं कि पूर्णतः, पूर्णतः संबद्ध, पूर्णतः संबद्ध आरेख। पूर्णतः संबद्ध आरेख का मतलब होता है जब दो पद में एक पद दूसरे पर पूरी तरह से संबद्धता रखता हो तो यह पूर्ण संबद्ध आरेख कहलाएगा। दूसरा होगा इसी का अपोजिट, इसी का अपोजिट। दूसरा हम कह सकते हैं कि पूर्णतः असंबद्ध, पूर्णतः असंबद्ध आरेख। तो पूर्णतः असंबद्ध आरेख का तात्पर्य क्या है? पूर्णतः असंबद्ध आरेख का तात्पर्य है कि जब एक पद दूसरे से पूरी तरह से भिन्न हो, अलग हो, असंबद्धता को दर्शाता हो, तो ये असंबद्ध आरेख माना जाएगा। और तीसरा, इन्हीं दोनों का मध्यम मार्ग, इन्हीं दोनों का मध्यम मार्ग जिसे हम कह सकते हैं, जिसे हम कह सकते हैं आंशिक संबद्ध डायग्राम, ठीक है, जिसे हम कह सकते हैं आंशिक संबद्ध डायग्राम। तो आंशिक संबद्ध डायग्राम का तात्पर्य है कि ना तो पूरी तरह से संबंधित हो और ना तो पूरी तरह से असंबद्धता रखता हो। तो इनको ध्यान से समझिए क्योंकि ये बेस है और ये बेस को अगर हमारे सामने क्लियर करते हैं हम अच्छी तरह से तो चीजें हमारे लिए बिल्कुल आसान हो जाएंगी और इनको समझना, आरेख की भाषा से जुड़ना हमारे लिए सिंपल हो जाएगा। पूर्णतः संबद्ध आरेख के हम एक एग्जाम्पल्स आपको दिखाते हैं दो पदों वाले। जैसे अगर कहा जाए पूर्णतः असंबद्ध, जैसे कहा संबद्ध कहा जाए कि उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, ठीक है, और भारत, दो ये पद हैं, ठीक है, उत्तर प्रदेश और भारत। हम जानते हैं कि संपूर्ण उत्तर प्रदेश कहाँ है? भारत के अंदर। संपूर्ण उत्तर प्रदेश भारत के अंदर है। अगर हम इन दोनों पदों को आरेखी रूप में दिखाना चाहें तो वेन डायग्राम के थ्रू ये पूर्ण संबद्धता में आएगा, यानी हमारा आरेख जो बनेगा वो एक के अंदर एक, एक के अंदर एक। बड़ा वाला आरेख भारत को दर्शाता है, छोटा वाला आरेख, छोटा वाला आरेख उत्तर प्रदेश को दर्शाता है। ये डायग्राम हमें बताता है कि संपूर्ण उत्तर प्रदेश भारत के अंदर है, संपूर्ण उत्तर प्रदेश भारत के अंदर है। और ये हमें यह भी दिखाता है कि उत्तर प्रदेश से बाहर भी भारत का क्षेत्र बचता है, उत्तर प्रदेश से बाहर भी भारत का क्षेत्र है, कितना है ये नहीं दर्शाता। क्यों? क्योंकि वेन डायग्राम में आरेख संबद्धता को दर्शाएगा, परसेंटेज को नहीं। याद रखना कि कितना बड़ा भाग उत्तर प्रदेश है, कितना उसके बाद भारत का हिस्सा खाली है, ये परसेंटेज को क्लियर नहीं करता, केवल संबद्धता दर्शाता है, ठीक है, परसेंटेज नहीं। तो इसलिए इसका डायग्राम अगर आप बनाना चाहें तो इसका डायग्राम ऐसे भी बना सकते हैं या इसका डायग्राम इस तरह भी बना सकते हैं। तो ये तीनों का अर्थ, ये तीनों का अर्थ सेम होता है, ये तीनों का अर्थ यहां पर सेम ही है, अलग-अलग नहीं है, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहां पर भी देख रहे हैं पूरा उत्तर प्रदेश भारत के अंदर, पूरा उत्तर प्रदेश भारत के अंदर, पूरा उत्तर प्रदेश भारत के अंदर। तो यह संबद्धता को दर्शाता है, हिस्सेदारी को बताता है, परसेंटेज को नहीं कि कितना हिस्सेदारी है कितना नहीं है, ये नहीं। तो इस बात को एकदम क्लियर रखना कि इनके बनावट के रूप में उलझना मत, भावार्थ के आधार, अर्थ के आधार पर आप देखोगे तो आपको चीजें एकदम साफ-साफ दिखाई देंगी, है ना। फटाफट सभी लोग वीडियो को शेयर जरूर कर दें एक बार, ओके। चलिए हम बात करते हैं दूसरा डायग्राम, पूर्णतः असंबद्ध आरेख। जो पूर्णतः असंबद्ध आरेख है, असंबद्ध मतलब जब एक पद दूसरे से पूरी तरह अलग हो, जैसे, जैसे भारत, भारत अमेरिका, भारत अमेरिका, तो हम ये कह सकते हैं कि दोनों अलग-अलग देश हैं, अलग-अलग स्टेट्स हैं। ना तो भारत अमेरिका है, ना तो अमेरिका भारत है, दोनों अलग-अलग राज्य हैं, देश हैं, संवैधानिक भाषा में राज्य हैं, हमारे व्यवहारिक भाषा में देश हैं, है ना, तो राष्ट्र हैं, तो दो अलग-अलग देश हैं। तो ना तो अमेरिका भारत में के साथ एडजस्ट हो सकता है, ना तो भारत अमेरिका के साथ, यानी दोनों का आरेख हमें अलग-अलग दिखाना पड़ेगा, यानी असंबद्धता, असंबद्धता का आरेख है।
है ना? तो इस कंडीशन में, इस कंडीशन में ये आपके सामने इस रूप में हम देखेंगे, ठीक है? और इन्हीं दोनों का मध्यम मार्ग तीसरा पार्ट है, इन्हीं दोनों का मध्यम मार्ग तीसरा पार्ट है। तीसरा क्या है? तीसरा क्या है? आंशिक संबद्ध आरेख, यानी कुछ संबद्धता हो और कुछ असंबद्धता हो। जैसे, जैसे एग्जाम्पल के रूप में हम आपके सामने दिखाएं, जैसे दो शब्द हो शिक्षित और दूसरा हो, दूसरा हो बेरोजगारी। दूसरा क्या है? बेरोजगारी। और हम जानते हैं कि ना तो पूरा, पूरे शिक्षित व्यक्ति बेरोजगार होते हैं और ना तो पूरे शिक्षित व्यक्ति रोजगार वाले ही होते हैं। इसी तरह पूरे के पूरे बेरोजगार, बेरोजगार व्यक्ति शिक्षित होते हों ऐसा भी नहीं, पूरे के पूरे बेरोजगार अशिक्षित होते हों ऐसा भी नहीं। यानी इन दोनों को अगर देखें तो कुछ शिक्षित बेरोजगार भी होते हैं या कुछ बेरोजगार शिक्षित भी होते हैं। तो इसका जो डायग्राम बनेगा ये आंशिक संबद्धता का बनेगा, ये आंशिक संबद्धता का बनेगा। ये दिखाता है कि कुछ शिक्षित रोजगार हैं। कौन वाला हिस्सा दिखा रहा है? ये वाला हिस्सा दिखाता है कि इतने शिक्षित बेरोजगार हैं या इतने बेरोजगार शिक्षित हैं। क्लियर? और इसी के साथ ये वाला क्षेत्र हमें बताता है कि इतने शिक्षित ऐसे दिखाई दे रहे हैं जो बेरोजगार नहीं हैं, और ए ऐसे दिखाई देते हैं इतने बेरोजगार को जो शिक्षित नहीं है। तो याद रखना इसके भी अलग-अलग रूप हो सकते हैं, इसके भी अलग-अलग रूप ऐसे भी हो सकता है, है ना, ऐसे भी, या ये ऐसे भी हो सकता है। तो याद रखना ये हमें हिस्सेदारी संबद्धता को दर्शाना, डायग्राम दर्शाता है, ना कि परसेंटेज को कि कितना बड़ा भाग है। तो मूलतः तो ये तीन ही डायग्राम होंगे, ये सिंपल तरीके से आप समझिए तीन ही डायग्राम रहेंगे और यही तीन ही डायग्राम आपको पूछे जाने हैं। लेकिन एक बात यहां पर चेंज हो जाती है, और वो चेंज क्या होता है कि चेंज ये हो जाता है कि जो हमसे प्रश्न दिया जाता है उसमें पद जो होते हैं दो नहीं बल्कि तीन होते हैं। और आपके गलत होने का यही कारण है कि आप अगर दो में आए तो मुझे लगता है आसानी के साथ समझ लेंगे, और दो में आए तो ये तीन से बाहर डायग्राम होगा भी नहीं। तो जो तीन पद हो जाते हैं इसमें आप कंफ्यूज हो जाते हो कि इसमें हम चुनाव कैसे करें। तो हम आपको विकल्प देकर नहीं, हम आपको प्रश्न के साथ जोड़ेंगे। क्रमिक रूप से हम लोग सीखें कि किस पद का क्या डायग्राम होना चाहिए, किस पद का क्या डायग्राम होना चाहिए। बहुत सिंपल तरीके से देखें, कुछ भी रटना वगैरह नहीं है, ठीक है। सिंपल सिंपल जो तीन तीन पद आते हैं उनको हम सिंपल तरीके से दो एक क्वेश्चन देंगे, फिर हम उस उस पॉइंट पर इंगित करेंगे जहां जहां आपकी गलतियां होती है, ताकि वो गलतियां आज के बाद से दोबारा ना हो, है ना। तो यह पहली बात, पहला पद हम देते हैं, जैसे दे दें कुर्सी, पहला कुर्सी, मेज, फर्नीचर। कुर्सी, मेज, फर्नीचर, ये तीन पद हैं, है ना? कुर्सी, मेज, फर्नीचर। तो सबसे पहले जब तीन पद आ जाएँ तो तीन पदों के बारे में परेशान नहीं होना, ना तो तीन पदों के बारे में हेडेक बनाना। सिर्फ ये समझो इन दोनों में से कोई भी दो पद ऐसे आप संभाल लो, दो पद ऐसे ले लो जिनके संबद्धता को आप आसानी से पहचान सको। जैसे, जैसे एक एग्जाम्पल के रूप में आप ये समझिए कि कुर्सी और मेज, कुर्सी और मेज, तो कुर्सी और मेज को अगर हम देखें तो ना तो कोई कुर्सी मेज होगी और ना तो कोई मेज कुर्सी होगा, है ना। तो कुर्सी और मेज ये दोनों अलग-अलग डायग्राम बनाएंगे। ना तो कोई कुर्सी मेज होगा, ना तो कोई मेज कुर्सी होगी। और अगर बात फर्नीचर की करें, अब दो के बन गए, अब तीसरे को इन दोनों से, दोनों से एक साथ इनकी संबद्धता देखने की कोशिश करिए कि इनमें क्या रिलेशन होगा। कैसे? अब ये दोनों एक पद मान लीजिए और दूसरा फर्नीचर पद मान लीजिए। तो आप देखें कि कुर्सी भी फर्नीचर का अंग पार्ट होता है, मेज भी फर्नीचर का ही पार्ट होता है, यानी संपूर्ण कुर्सी, संपूर्ण मेज ये क्या हो जाएंगे? फर्नीचर हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? फर्नीचर हो जाएंगे। तो फर्नीचर के अंदर दो अलग-अलग आरेख ये हमें दिखाएंगे, कुर्सी, मेज और फर्नीचर को, कुर्सी, मेज और फर्नीचर को। तो सिंपल तरीके से है, विशेष कुछ नहीं है। कुछ ही पॉइंट्स ऐसे होते हैं जहां पर स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं, जहां पर स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं। जैसे एग्जाम्पल के रूप में, जैसे आपके साथ आ जाए प्रश्न हो, जैसे आपके पद हो, ठीक है, पहला पद है पुरुष, पहला पद है पुरुष और दूसरा मामा, पुरुष, मामा, और तीसरा पद हो जाए इंजीनियर, तीसरा पद हो जाए इंजीनियर। तो यहां पर आप समझें तीन पद हैं हमारे पास, पुरुष है, मामा है, इंजीनियर है, है ना। तो पहले दो तो रिश्तों की बात हो रही है, वो प्रोफेशन की बात है ना। तो पहले आप इन्हीं दो को देख लो। सबसे पहले पुरुष और मामा, अगर हम पुरुष और मामा का संबंध देखना चाहें तो इन तीन आरेखों में से पुरुष और मामा, पुरुष और मामा के लिए कौन सा आरेख बेहतर होगा, पुरुष और मामा के लिए कौन सा आरेख बेहतर होगा।
ठीक है? तो आप में से कुछ स्टूडेंट जल्दबाजी में ऐसे कहते हैं कि कुछ पुरुष मामा होंगे, यानी ऐसे बनाने की कोशिश कर देते हैं। तो मेरा ये मानना है कि ये प्रश्न डायग्राम गलत है कि सही है, इसके लिए आप किसी से पूछने नहीं जाना। बस आपको डायग्राम पढ़ना अगर आ जाए, डायग्राम की भाषा समझनी आपको आ जाए, तो इसका निर्णय आप स्वयं कर सकते हो कि ये गलत है या सही है, सही डायग्राम है या गलत है। कैसे करेंगे? जैसे देखें, अगर आप इसको सही मानते हैं तो ये डायग्राम कहता है कि कुछ मामा पुरुष हैं। ये डायग्राम कह रहा है कि कुछ मामा पुरुष हैं, और यही डायग्राम, यही डायग्राम ये भी कह रहा है कि इतने मामा जो है ना वो पुरुष नहीं है। ये डायग्राम कह रहा है कि इतने मामा पुरुष से बाहर हैं, अर्थात इतने मामा पुरुष नहीं हैं। तो भैया ये बताओ, क्या महिला मामा होती है, फीमेल मामा होते हैं? नहीं ना। तो सीधी सीधी बात है कि इसका मतलब ये हो जाता है, इसका मतलब ये हो जाता है कि जब हम इसका डायग्राम बनाएंगे तो यही भावार्थ पढ़कर क्या कि सभी मामा, सभी मामा पुरुष होते हैं, है ना, सभी मामा पुरुष होते हैं। ठीक है, तो अगर सभी मामा पुरुष होते हैं तो पूरा का पूरा मामा का डायग्राम कहां होगा? पुरुष के अंदर, यानी पूर्ण संबद्धता का आरेख होगा। और अब, अब हम तीसरे पद इंजीनियर को इन दोनों से कोरिलेट करें, दोनों से एक साथ तीसरे को समझने की कोशिश करें। कैसे? कि ये बताएं, क्या सभी मामा इंजीनियर होंगे? नहीं कह सकते कि सभी मामा इंजीनियर होते हैं। क्या सभी पुरुष इंजीनियर होंगे? ये भी तो नहीं कह सकते कि सभी पुरुष। हाँ, ये जरूर कह सकते हैं कि कुछ पुरुष और कुछ इंजीनियर भी, और कुछ मामा भी इंजीनियर होंगे। यानी दोनों से आंशिक संबद्धता का आरेख बनेगा इंजीनियर का, है ना। दोनों से आंशिक संबद्धता। आंशिक क्यों? क्यों? क्योंकि पुरुष से बाहर भी तो इंजीनियर हो सकते हैं, फीमेल इंजीनियर भी तो हो सकते हैं ना। तो इसलिए, इसलिए आंशिक संबद्धता का डायग्राम दोनों से बनेगा, है ना। तो छोटी-छोटी चीजें क्लियर कर लें, बड़ी-बड़ी चीजों को क्लियर करने से कोई मतलब नहीं है, बड़ी चीजें है ही नहीं ना। इसमें बहुत सिंपल तरीके से उस पॉइंट्स को पकड़े, आरेख को पढ़ने की आदत अगर आप बना ले या बने आरेख को समझने की आदत आप बना ले तो आपके लिए प्रश्न बिल्कुल इजी हो जाए, कोई सम-, कोई दिक्कत हो ही नहीं। ठीक है, आप स्वयं आप निगाह काट देगा कि कौन कौन सा डायग्राम गलत है या कौन सा सही है। तो अगले क्वेश्चन पर हम चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखें अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो जैसे यहां पर लिखें, यहां पर लिखें कि पुरुष, महिला, पुरुष, महिला और डॉक्टर, ठीक है। तो पुरुष, महिला, डॉक्टर, अगर इसका डायग्राम पूछ रहा है कि वास्तव में देखिए हमें वहां तो ऑप्शन में से लेना रहेगा, हम यहाँ सीख रहे हैं, समझ रहे हैं, तो अगर मैं आपको ऑप्शन दे दूं ना तो आप सही जवाब बता दोगे, लेकिन वास्तव में सही जवाब बताने के साथ साथ आप ये नहीं तय कर पाओगे कि इसका मूल कॉन्सेप्ट कैसे है। तो मैं मूल कॉन्सेप्ट, मूल थॉट सिखाने के लिए आपको विदाउट ऑप्शन की बात कर रहा हूं, ताकि ये चीजें आप अच्छी तरह से समझें। जैसे आप अगर देखें कि पुरुष और महिला की बात देखें तो क्या कोई महिला पुरुष होगी? नहीं। क्या कोई महिला पुरुष होगी? नहीं। अगर डॉक्टर की बात करें तो डॉक्टर और महिला का आरेख कैसा होना चाहिए कि कुछ महिला डॉक्टर भी हो सकती है या कुछ डॉक्टर महिला भी होती है। इसी तरह पुरुष और डॉक्टर का आरेख कैसा होगा? कुछ डॉक्टर पुरुष हो सकते हैं या कुछ पुरुष डॉक्टर, यानी दोनों से आंशिक संबद्धता रहेगा डॉक्टर का, लेकिन पुरुष महिला एक साथ नहीं हो सकते, पुरुष महिला अलग-अलग होंगे। तो याद रखें, सबसे ज्यादा अगर मैं आपसे बताऊं कि आप वाले स्टूडेंट सबसे ज्यादा डायग्राम ये चुनते हैं कि इसके लिए आप सही करते हैं, बीच वाला ऑप्शन आपका डॉक्टर का हो जाता है और एक महिला को दर्शाता है, एक पुरुष को दर्शाता है, एक महिला को दर्शाता है, एक पुरुष, और बीच वाला डॉक्टर हो जाता है। ठीक है, ये डायग्राम सही है लेकिन पूरी तरह से नहीं। क्यों नहीं? क्योंकि यहां पर एक बात आप देखिए कि चलिए कुछ डॉक्टर तो महिला हैं, ये बात समझ में आई, कुछ डॉक्टर तो पुरुष हैं, ये बात भी समझ में आई, महिला और पुरुष अलग-अलग हैं, ये बात भी समझ में आई, लेकिन ये वाले इतने वाले जो बीच में ये डॉक्टर दिखाई दे रहे हैं ना, ये क्या है? ये ना पुरुष है ना महिला। और यहां स्पेशल बात इस बात को समझना, यहां दो ही जेंडर स्वीकार किए जाते हैं, या तो मेल या फीमेल, तीसरा नहीं। तो ये पूरी तरह से सही नहीं हुआ, क्योंकि ये वाला बीच का डॉक्टर फिर ये क्या होंगे, ये तो ना तो पुरुष है ना महिला है, तो फिर क्या होंगे? तो इसलिए यह पूरी तरह से सही नहीं है। इसका वास्तव में समुचित डायग्राम बनेगा जो सबसे बेटर होगा वो ये होगा कि ये मान ले पुरुष हो गया और इसी से लगे हुए रूप में ये महिला का डायग्राम, ठीक है, और इसके बीच में ये डायग्राम हो जाएगा आपका किसका, डॉक्टर का।
ये डायग्राम आपका हो जाएगा डॉक्टर का। कैसे? कि ना तो कोई महिला पुरुष है, ना तो कोई पुरुष महिला है, लेकिन डॉक्टर या तो पुरुष होता है या तो महिला। सभी डॉक्टर या तो पुरुष होते हैं या महिला। क्लियर? तो इसके साथ ही जो इसकी कमी थी इसने दूर कर दिया। तो अगर ऑप्शन में इसके साथ ए आया हुआ है तो निश्चित रूप से ये सही जवाब होगा। हालाँकि ये वाला जवाब भी माना जाता है, लेकिन वो जवाब तब सही माना जाएगा जब ऑप्शन में ये ना हो। जब ऑप्शन में ये ना हो तभी उसे सही माना जाएगा। तो इस बात को एकदम क्लियर रूप में समझें, तार्किक रूप से समझें। निश्चित तौर पर इसको आप दो ही रूप से समझ सकते हैं प्रत्येक प्रश्न को। बस एक आदत बना दो आरेख को पढ़ने और समझने की। अगर आपका आरेख पढ़ने का तरीका क्लियर हुआ तो निश्चित रूप से चाहे जिस तरह से क्वेश्चंस करे आप जवाब दे सकते हो। चलिए अगले क्वेश्चन पर हम बात करते हैं। अगले क्वेश्चन पर हम बात करते हैं, जैसे अगला पद हो जाए, अगला पद हो जाए कि अंग्रेजी अध्यापक, अंग्रेजी अध्यापक पहला पद, दूसरा पद लोकप्रिय अंग्रेजी अध्यापक, दूसरा पद लोकप्रिय अंग्रेजी अध्यापक, और तीसरा पद, तीसरा पद अप्रिय अध्यापक, तीसरा पद अप्रिय अध्यापक। ठीक है, अब अगर ये प्रश्न हो जाए तो फिर इसका डायग्राम क्या होगा? तीन पद हैं, एक है अंग्रेजी अध्यापक, दूसरा लोकप्रिय अंग्रेजी अध्यापक और तीसरा अप्रिय अध्यापक। तो इसका डायग्राम कैसे बनेगा? सबसे पहले तो ध्यान दे, शब्दावलियों पर गौर करना। ये भी अंग्रेजी अध्यापक है, ये भी अंग्रेजी अध्यापक है, है ना? तो लोकप्रिय अंग्रेजी अध्यापक मूलतः तो अंग्रेजी अध्यापक ही होगा ना, अंग्रेजी अध्यापक से बाहर तो नहीं होगा। तो इसलिए इन दोनों का डायग्राम कैसे बन जाएगा? आ, पूर्ण संबद्धता लेकर ए हो जाएगा, ए हो जाएगा लोकप्रिय अंग्रेजी अध्यापक और ए हो जाएगा अंग्रेजी अध्यापक, अंग्रेजी अध्यापक, पूर्ण संबद्धता। अब तीसरे वाले पद को लें तो ये कह रहा है अप्रिय अध्यापक, अप्रिय अध्यापक कह रहा है, अंग्रेजी अध्यापक नहीं कह रहा है।
है ना? अगर अप्रिय अध्यापक कहता तो इसी के अंदर हम यहाँ भी इसे बना देते अंग्रेज़ी अध्यापक के अंदर कि कुछ लोकप्रिय, भाई कुछ लोकप्रिय है, कुछ अप्रिय है तो बन जाता। लेकिन यहाँ पर इसने अप्रिय अंग्रेज़ी अध्यापक नहीं कहा, अप्रिय अध्यापक कहा है। तो अप्रिय अध्यापक अध्यापक का मतलब सभी विषय में के अप्रिय अध्यापक। तो सभी विषय में अंग्रेज़ी भी तो आएगा ना। तो इसलिए अप्रिय अध्यापक का डायग्राम अंग्रेज़ी अध्यापक से आंशिक संबद्धता लिए होगा। क्यों? क्योंकि अप्रिय अध्यापक अन्य विषयों में भी हो सकते हैं और अंग्रेज़ी में भी अप्रिय अध्यापक और ए वाले अप्रिय अध्यापक अंग्रेज़ी के अलावा अन्य विषय के। तो सबसे बेहतर डायग्राम हमारा क्या हो जाएगा? ए। सबसे बेस्ट डायग्राम हमारा हो जाएगा ए। क्लियर है? तो इसी तरह इसी तरह चीज़ों को क्लियर करते चलिए, बहुत सिंपल तरीके से हम लोग देखेंगे। जैसे अगला पद अगर हम लें तो कह सकते हैं यहाँ इंजीनियर। अगला क्वेश्चन में पहला पद है इंजीनियर, पुरुष, और तीसरा डॉक्टर। इंजीनियर, पुरुष, डॉक्टर। तो इसका डायग्राम कैसे बनेगा? इसका डायग्राम कैसे बनेगा? तो इसके डायग्राम के लिए, इसके डायग्राम के लिए समझिए, इंजीनियर, पुरुष, डॉक्टर। तो यहाँ पर देखें कि पुरुष में कुछ पुरुष डॉक्टर भी होते हैं, कुछ पुरुष इंजीनियर भी होते हैं। लेकिन क्या सभी पुरुष डॉक्टर होते हैं? सभी इंजीनियर डॉक्टर होते हैं? नहीं ना, इंजीनियर तो कोई भी डॉक्टर नहीं हो सकता। एक बात याद रखना, एक प्रोफेशन के साथ दूसरा स्वीकार नहीं किया जाता। यानी जो इंजीनियर है वो डॉक्टर स्वीकार नहीं होगा, जो डॉक्टर है वो इंजीनियर स्वीकार नहीं होगा, राइट? तो इसके साथ इंजीनियर और डॉक्टर का संबंध असंबद्धता वाला रहेगा, यानी अलग-अलग। लेकिन पुरुष, पुरुष दोनों में हो सकता है आंशिक संबद्धता लिए, यानी इसका सबसे बेहतर डायग्राम होगा कुछ इस तरह से। ये डॉक्टर को दर्शाएगा, ये इंजीनियर को, और बीच वाला डायग्राम पुरुष को, कि कुछ पुरुष डॉक्टर होते हैं, कुछ पुरुष इंजीनियर होते हैं, और ए वाला बीच का हिस्सा दिखाता है कि इतने पुरुष ना डॉक्टर होते हैं ना इंजीनियर, वो अन्य क्षेत्रों में हैं जैसे हम और आप। इसी तरह यहाँ पर देखें, डॉक्टर का एक क्षेत्र दिखाता है कि पुरुष से बाहर भी डॉक्टर होते हैं, यानी महिला डॉक्टर भी होती हैं। ए वाला क्षेत्र बताता है कि ये पुरुष से बाहर इंजीनियर का क्षेत्र, यानी महिला इंजीनियर दर्शाता है, राइट। तो इस तरह से अब अगर ये प्रश्न याद रखना, एक प्रोफेशन के साथ दूसरा स्वीकार नहीं, परंतु इसके अपवाद भी है, परंतु इसके अपवाद भी है। जैसे, जैसे अगला हो पुरुष गायक इंजीनियर, पुरुष गायक इंजीनियर। अगर इस तरह से प्रश्न कर दे कि पुरुष गायक इंजीनियर का आरेख कैसे बनेगा, तो इसके साथ इस बात को ध्यान देना कि पुरुष और इंजीनियर का डायग्राम तो अभी हमने देखा ना, आंशिक संबद्धता लिए, तो पुरुष और इंजीनियर का डायग्राम हमने आंशिक संबद्धता का अभी देखा कि कुछ पुरुष इंजीनियर होंगे, कुछ इंजीनियर पुरुष होंगे, है ना। लेकिन गायक, गायक के साथ ये बात ध्यान देना कि एक प्रोफेशन के साथ दूसरा स्वीकार नहीं होता, लेकिन इसके अपवाद गायकी और लेखकी, गायकी और लेखकी, गायक कोई भी हो सकता है, पुरुष भी, महिला भी, डॉक्टर भी, इंजीनियर भी, वकील भी, कोई भी गायक हो सकता है, कोई भी लेखक हो सकता है। तो इनके साथ ये शर्तबंदी लागू नहीं होती, तो फिर ये दोनों से आंशिक संबद्धता लेंगे, यानी तीनों डायग्राम अंततः आंशिक संबद्धता में रहेंगे। और ये तीनों जितने भी पार्ट दिखाएँगे उतने भी पार्ट आपको आज के समाज में, हमारे समाज में मिलेंगे। जैसे ये दिखाता है कि कुछ पुरुष इंजीनियर है, राइट। ये दिखाता है कि ये वाला क्षेत्र पुरुष और इंजीनियर तो है लेकिन गायक नहीं। सभी इंजीनियर जो पुरुष हों गायक हों जरूरी थोड़े है ना ये। और ये वाला क्षेत्र दिखाता है कि ये पुरुष भी है, इंजीनियर भी है और गायक भी, और ऐसी भी अवस्था पाई जा सकती है। ये क्षेत्र दिखाता है इंजीनियर और गायक तो है लेकिन पुरुष नहीं। ये क्षेत्र दिखाता है कि पुरुष और गायक तो है लेकिन इंजीनियर नहीं, है ना। तो ये गायक दिखाता है ना तो पुरुष है ना इंजीनियर। ये पुरुष का वह क्षेत्र दिखाता है जो ना गायक है ना इंजीनियर। ये इंजीनियर का क्षेत्र वह क्षेत्र दिखाता है जो ना पुरुष है ना गायक। यानी ऐसी सारी कंडीशंस हमारे समाज में मिलती है। तो ये सारे पार्ट वेन डायग्राम का हर एक अलग अलग पार्ट अलग अर्थ को दिखाता है, ठीक है, अलग पार्ट अलग अर्थ को दिखाता है। तो ये इसी तरह से जैसे आज आए आपसे जल के जीव, जमीन के जीव, जल के जीव, जमीन के जीव और उभयचर, उभयचर यानी जल तथा ज़मीन दोनों पर रहने वाले, ठीक है? जल के जीव, ज़मीन के जीव और उभयचर, ठीक है? तो सबसे पहले हम उभयचर छोड़ देते हैं। हम सबसे पहले जल के जीव और ज़मीन के जीव का आरेख समझने की कोशिश करते हैं। तो जल के जीव और ज़मीन के जीव, अगर ध्यान देना जल और ज़मीन नहीं है, जल के जीव और ज़मीन के जीव। तो जल के जीव और ज़मीन के जीव डायग्राम बनाएँगे तो हम इतना तो व्यवहार में जानते हैं ना कि कुछ जीव ऐसे भी होते हैं जो जल और ज़मीन दोनों पर रहते हैं, है ना? तो जब हम इन दोनों के भी आरेख बनाएँगे तो हमें इस तरह बनाना पड़ेगा। ये जल के जीव मान लें और ये ज़मीन के जीव मान लें और ये बीच वाला जो कॉमन क्षेत्र है कि वो जल और ज़मीन दोनों पर रहने वाले जीव, ठीक है? अब तीसरा पद है उभयचर, तो तीसरे के लिए हमें बाहर कहीं जाने की ज़रूरत ही नहीं। क्यों? क्योंकि जो जल और ज़मीन दोनों पर जीव रहता है उसी का हम नामकरण उभयचर के नाम से करते हैं। तो अगर ये दो पद आए हो तब भी यही डायग्राम बनेगा, और इसी के साथ क्योंकि बिना उभयचर के ये दोनों पूरी तरह से सच नहीं, और उभयचर बना तब भी यही रहेगा, ठीक है? तो हमारा शुद्ध आरेख ये हो जाएगा। लेकिन इसी के साथ इसी के साथ इस बात पर भी ध्यान देना कि अगर आपसे कह दे कि जलचर, जलचर, थलचर और मेढक, जलचर, थलचर, मेढक, अगर ये तीन पद आए हों तो जलचर और थलचर मतलब ज़मीन के जीव और जल के जीव का डायग्राम तो हम ऐसे बनाएँगे, हम ऐसे ही बनाएँगे। अब सवाल उठता है कि मेढक को कैसे बनाएँगे? तो बहुत बार स्टूडेंट्स गलती में, बहुत बार स्टूडेंट गलती में कह देते हैं कि ये वाला क्षेत्र मेढक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन समस्या यहाँ पर यह हो जाएगी आपके मानने से, तब इसका सेंस ये हो जाएगा कि केवल मेढक ही उभयचर होता है अगर पूरा क्षेत्र मेढक का मानेंगे तो केवल मेढक ही उभयचर कहलाएगा। तो यहाँ पर केवल मेढक ही उभयचर नहीं होता ना, तो उभयचर मेढक के अलावा भी बहुत सारे प्राणी होते हैं। तो यहाँ पर हम मेढक का डायग्राम बनाएँगे, तब जाकर शुद्ध आरेख होगा, तब जाकर शुद्ध आरेख होगा, ठीक है? तो इस बात को ध्यान में रखना है कि पूछा क्या है, जवाब कैसे हमें देने हैं, ठीक? चलिए अगला, देखें, अगला क्रिकेट खिलाड़ी, क्रिकेट खिलाड़ी, ठीक है। दूसरा छात्र, तीसरा टेनिस प्रशंसक, टेनिस प्रशंसक, ठीक है। क्रिकेट खिलाड़ी, छात्र, टेनिस प्रशंसक। तो जो चीज हमें बिल्कुल आसान से समझ में आए, दो पदों के बारे में जिसका संबंध एकदम क्लियर हो, हम पहले उसी का बना लें, हम पहले उसी का बना लें। तो क्रिकेट खिलाड़ी और छात्र की बात देखें तो सभी छात्र क्रिकेट खिलाड़ी नहीं होते, लेकिन कुछ छात्र क्रिकेट खिलाड़ी होते हैं। यानी छात्र और क्रिकेट खिलाड़ी का डायग्राम कैसे होगा? आंशिक संबद्धता लिए हुए। कैसे होगा? आंशिक संबद्धता लिए हुए। अब अगर बात करें टेनिस प्रशंसक की, तो याद रखना जल्दी में स्टूडेंट टेनिस खिलाड़ी वाला अर्थ ले लेते हैं। टेनिस खिलाड़ी नहीं कहा है, टेनिस प्रशंसक कहा है। तो टेनिस के प्रशंसक छात्र भी हो सकते हैं, क्रिकेट खिलाड़ी भी टेनिस प्रशंसक हो सकते हैं, या जो छात्र खिलाड़ी हैं उनमें से भी कुछ टेनिस प्रशंसक हो सकते हैं। यानी इन दोनों से संयुक्त रूप में आंशिक डायग्राम हो जाएगा टेनिस प्रशंसक का। यानी सबसे बेहतर आरेख हमारा ए वाला डायग्राम हो जाएगा, सबसे शुद्ध सबसे सही डायग्राम हमारा ए हो जाएगा। क्लियर है? छोटी छोटी चीजें हैं, इनको अगर आप क्लियर किए रखें तो बहुत सिंपल तरीके से जवाब बन जाने हैं। विकल्प में से प्रश्न में से ढूंढना तो बहुत आसान है, हम सिर्फ इसके भाव को अच्छी तरह से अगर समझ रहे हैं तो हमसे गलती होने वाली नहीं है, हमसे गलती होने वाली नहीं है। ठीक है, तो एक निश्चित रूप से याद रखना। जैसे अगला एक क्वेश्चन और देखें, प्रश्न आ गया मान ले काले बालों वाले, काले बालों वाले, ठीक है। फिर दूसरा भूरी आंखों वाले, भूरी आंखों वाले, दूसरा हो गया भूरी आंखों वाले, भूरी आंखों वाले, और तीसरा हो गया भारतीय, इंडियन, भारतीय। एक पद क्या है? काले बालों वाले। दूसरा क्या है? भूरी आंखों वाले। तीसरा क्या है? भारतीय। ठीक है, बेस समझ लो, सिर्फ बेस सिंपल तरीके से समझे रहो, यकीन मानो जब प्रैक्टिस सेशन चलेगा तब आप देखना कि मैंने जिन जिन बातों का आपसे जिक्र किया था, मैं जब एग्जाम्पल दूंगा, व्याख्या करूंगा, तो मैं उन्हीं सारी बातों का हवाला दूंगा, नई बात मैं भी आपके सामने कोई नहीं लाऊंगा। यानी जितनी बातें हमारी हो रही है उसी के आधार पर आप प्रत्येक प्रश्न को अच्छी तरह डिफाइन कर सकते हैं। तो यहां पर देखें, काले आंखों वाले, भूरे बालों वाले, और कह रहा है भारतीय, तो काली आंखों वाले कुछ लोग भूरे बालों वाले भी तो हो सकते हैं ना, तो ये हो जाएगा काली आंखों वाले, ये हो जाएगा भूरे बालों वाले, है ना। और रही बात भारतीय की, तो कुछ भारतीय काली आंखों वाले भी होते हैं, कुछ भूरे बालों वाले भी होते हैं, और कुछ काली आंखों के साथ साथ भूरे बाल भी होते हैं। यानी भारतीय का डायग्राम तीनों से, दोनों से आंशिक संबद्धता को लिए होगा, यानी बिल्कुल वही वाला आरेख यहां भी बन जाएगा। तो फर्स्ट टाइप के क्वेश्चंस ऐसे पूछे जाएंगे, आपको पद दे दिया जाएगा, ऐसे चार ऑप्शन रहेंगे, आपको चूज करके बताना है कि हमारा सही जवाब क्या है। और अगर हम सही बनाना सीख लिए, समझना सीख लिए, तो हम सही का चुनाव कर सकते हैं। और अगर सही ना मिले तो सही के सबसे नज़दीक कौन है वो हमारा। कभी-कभी कंडीशनल जवाब दिए जाते हैं, ठीक है। तो ये फर्स्ट पार्ट। जो वेन डायग्राम का सेकेंड पार्ट आता है, वेन डाई का डायग्राम का जो सेकेंड पार्ट आता है, उस सेकेंड पार्ट की खास बात होगी को डायग्राम आपको बिना दिया रहेगा, विभिन्न एंगल से दिया रहेगा, उसे आप कह सकते हैं कि और ज्यादा इजी और सिंपल होता है। जैसे विभिन्न तरह के डायग्राम दे दे, जैसे मान लो ये डायग्राम दे दे, ठीक है, ये डायग्राम आपके सामने दे दे, ये डायग्राम है, ठीक है, और इसी तरह इस पर कुछ नामकरण कर दे, इनका कुछ नामकरण कर दे, जैसे ये ट्रायंगल, ट्रायंगल ग्रामीण के लिए कर दे कि ट्रायंगल का क्षेत्र ग्रामीण को दर्शाता है, ठीक है। और इसी तरह, इसी तरह, अ, सर्कल, सर्कल जो है ये छात्र को दिखाता है, और ये स्क्वायर ये आपको दिखाए कि ये बुद्धिमान को दिखाता है, ये बुद्धिमान को दर्शाता है, ठीक। और इसके बाद में अलग-अलग भाग दिखाने के लिए यहां पर नंबर्स रख सकता है या, या अल्फाबेट के अक्षर रख सकता है, कुछ भी, P Q R M N R और डब्ल्यू, हर एक पार्ट पर अलग एक अक्षर से लिख दे, क्रमांक नंबर्स डाल दे, कुछ भी कर दे। और कौन सा भाग किनको दिखाता है ये आपके सामने है। अब हमसे क्वेश्चन कर ले, अब हमसे क्वेश्चन कर ले कि जैसे पहला क्वेश्चन कर ले कि कितने छात्र ग्रामीण हैं। क्या कर ले कि कितने छात्र कितने छात्र ग्रामीण हैं? तो याद रखना, याद रखना, सबसे पहली बात इसकी भाषा, इसके अंदाज से हमें पकड़ना है। अगर इसका अंदाज हम सीख लें तो किसी भी तरह प्रश्न आए हमारे लिए एकदम चुटकी बजाने जितना आसान होगा, चाहे फर्स्ट टाइप का क्वेश्चन हो चाहे सेकंड टाइप का क्वेश्चन हो, एकदम क्लियर रूप में, मतलब कॉन्फिडेंस हो कि चाहे जैसे आ जाएगा हमारा जवाब गलत नहीं हो सकता और निश्चित तौर पर गलत नहीं होगा। कैसे? सबसे पहले देखें, हम अगर बात करें इसकी तो ये कह रहा है कितने छात्र ग्रामीण हैं, तो छात्र और ग्रामीण का कॉमन क्षेत्र लेंगे। तो छात्र और ग्रामीण का कॉमन क्षेत्र लेंगे तो छात्र कौन है? सर्कल है। ग्रामीण कौन है? ट्रायंगल है। तो इन दोनों का कॉमन क्षेत्र कौन आ रहा है? इन दोनों का कॉमन क्षेत्र देखें, ये दिखाई दे रहा है त्रिभुज और वृत्त का कॉमन क्षेत्र ये है। तो हमारा जवाब क्या हो जाएगा? हमारा जवाब हो जाएगा एम तथा एन, एम तथा एन। अब आपको, आपको में से थोड़ा सा, जिनके लिए बिल्कुल वेन डायग्राम नया है, थोड़ा सा असहज लग रहा होगा कि ये कि भैया यन जो आया हुआ है, यन तो बुद्धिमान भी आ रहा है ना, तो इसे काहे ले रहे हैं? आपका प्रश्न वाजिब है, उचित है कि बुद्धिमान उसने कहा नहीं तो हम बुद्धिमान क्यों ले रहे हैं। तो आपके प्रश्न का हम जवाब दें, पहले हमारे प्रश्न पर आप विचार करो कि क्या उसने बुद्धिमान तो कहा नहीं था, सही है, क्या बुद्धिमान रोका था? क्या उसने बुद्धिमान को रोका था? रोका भी तो नहीं था ना। अगर उसने कहा नहीं था तो उसने रोका भी नहीं था। इसका मतलब यह हो जाता है कि अगर हमसे कह दिया जाए, अगर हमसे कह दिया जाए कि जूते उतार कर कमरे में आए, तो हम चश्मा और कैप टोपी लगाए हो ना उतारे तो क्या सामने वाला नाराज होगा? नहीं होगा ना, क्योंकि उसने क्या कहा, जूते उतार कर अंदर आए। तो बाकी हम पहने या ना पहने, चश्मा टोपी पहने हो या ना पहने हो, क्या फर्क पड़ता है? उसने चश्मा टोपी के लिए ना रोका है ना कहा है, दोनों बातें तो ध्यान देनी होगी ना। तो यहां पर देखें, हमसे उसने कहा कि कितने छात्र ग्रामीण हैं, तो हमारा जवाब क्या हो जाएगा? ग्रामीण और छात्र का कॉमन क्षेत्र एम और एन, तो हमारा जवाब होगा एम और एन। हमारा जवाब केवल एम तभी होता जब हमसे पूछा होता कि कितने कितने छात्र कितने छात्र केवल ग्रामीण हैं? कितने छात्र केवल ग्रामीण हैं? केवल ग्रामीण हैं का मतलब कितने छात्र ग्रामीण तो हैं, लेकिन अन्य कुछ ना हो, अन्य कुछ ना हो। तब देखें, अब कितने छात्र ग्रामीण हैं, ये क्षेत्र आ जाएगा। जब कहेगा कि केवल ग्रामीण हो, तब ए हो जाएगा। तब इस प्रश्न का जवाब हमारा क्या हो जाएगा? एम। इस प्रश्न का जवाब क्या हो जाएगा? एम। अगर हमसे कहा हो, अगर हमसे कहा हो कि कितने ग्रामीण कितने ग्रामीण, नहीं, कितने छात्र की बात हो रही है ना, कितने छात्र कितने छात्र ग्रामीण ग्रामीण हैं, परंतु परंतु बुद्धिमान नहीं, परंतु बुद्धिमान नहीं। जब ये कहता है कितने छात्र कितने छात्र ग्रामीण हैं, तो जब ये पहले वाक्य खंड बोला कितने छात्र ग्रामीण हैं, तो हमारा जवाब ए क्षेत्र हो गया। लेकिन जब आगे कहता है किंतु बुद्धिमान नहीं, तो उसमें से ये निकल जाएगा। तब हमारा जवाब क्या बचा? ओनली एम। हमारा जवाब क्या हुआ? केवल एम। तो भाषा देखिए, जैसा प्रश्न हो, जिस अंदाज का क्वेश्चन हो, उसी अंदाज का हमें जवाब देना है, उसी अंदाज का हमें जवाब देना है। अगर हमसे पूछा जाए कि कितने ग्रामीण हैं, तो कितने ग्रामीण हैं, तो ग्रामीण में ये पूरा ट्रायंगल में आने वाले लोग, तो ग्रामीण कौन हो जाएँगे? एम एन आर डब्ल्यू, ठीक है, तो हमारा जवाब ये हो जाएगा। लेकिन अगर हमसे पूछ ले कि कितने लोग केवल ग्रामीण हैं, तो केवल ग्रामीण का क्षेत्र, केवल ग्रामीण का क्षेत्र क्या हो जाएगा? केवल ग्रामीण का क्षेत्र जो ग्रामीण में तो है लेकिन अन्य किसी में नहीं, तो हमारा क्षेत्र कौन सा? डब्लू वाला। तो हमारा क्षेत्र कौन सा हो जाएगा? डब्लू वाला। बिल्कुल एक ही सिंपल तरीके से आपको ये समझना है। अगर ये आप समझ जाते हैं कि जिस रूप में पूछा है उसी रूप में हमें जवाब देने हैं, तो फिर हमसे कोई भी दिक्कत कहीं से भी नहीं हो सकती, हमें कोई भी दिक्कत कहीं से भी नहीं हो सकती।
क्लियर है? तो इस बात को आप अच्छी तरह से इनको समझें कि किसी भी रूप में आप देखेंगे तो आपका जवाब गलत नहीं होने वाला। इतने सिंपल तरीके से क्वेश्चंस पूछता है, फिर भी गलत हो जाता है तो क्यों? इसका मतलब है कि हम अपने मूड पर दे, दे जवाब देने की कोशिश करते हैं, ताकत लगा लेते हैं, हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का मूड नहीं समझते। अगर इस चैप्टर का मूड हम समझ रहे हैं तो हमारे लिए क्वेश्चन किसी भी रूप में गलत होने वाला नहीं है। ठीक है? अच्छा, कुछ प्रश्न ऐसे भी इसी के आ जाते हैं जहां से आपको धोखा देने की कोशिश करता है। कैसे? जैसे एक निर्देश दे देता है, कह देता है कि नीचे नीचे 600 विद्यार्थियों 600 छात्रों के छात्रों के, ठीक है, छात्रों के तीन विषय में, तीन विषय में, तीन विषय में उत्तीर्ण, तीन विषय में उत्तीर्ण होने का, होने का प्रतिशत दर्शाया गया है, प्रतिशत दर्शाया गया है, प्रतिशत दर्शाया गया है, गया है, जिनका अध्ययन करके, जिनका अध्ययन करके, जिनका अध्ययन करके प्रश्नों के जवाब दें, प्रश्नों के जवाब दें। तो इस तरह से प्रश्न दे देता है और इस तरह से निर्देश के बाद वो क्या कह रहा था कि 600 छात्रों के तीन विषयों में उत्तीर्ण होने का प्रतिशत दर्शाया गया है और इसके बाद एक डायग्राम दे देगा और वो डायग्राम मान ले इस तरह से है, वो डायग्राम इस तरह से दे देगा, ठीक है। और यहां पर, यहां पर विषय ए हिंदी हो गया, ए अंग्रेजी हो गया, ए अंग्रेजी हो गया और तीसरा विषय मान लो ए गणित हो गया, ठीक है। और इसी के बीच में कुछ नंबर्स लिखे हुए हैं, नंबर्स कुछ इस तरह से हैं।
ऐसे नंबर्स हैं, ठीक है। अब आपसे क्वेश्चन कर लेता है, क्वेश्चन कर लेता है, पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन कर लेता है कि कितने छात्र, कितने छात्र, कितने छात्र हिंदी और, हिंदी और, कितने छात्र हिंदी और अंग्रेजी में उत्तीर्ण हुए, कितने छात्र हिंदी और अंग्रेजी में उत्तीर्ण हुए, कितने छात्र हिंदी और अंग्रेजी में उत्तीर्ण हुए। इस तरह से प्रश्न कर लेता है और आपको ऑप्शन दे देता है। यहां पर ध्यान देना, प्रश्न से कम खतरनाक ऑप्शन नहीं होते। ऑप्शन भी आपके गलत कराने का कभी-कभी कारण बन जाते हैं। कह रहा है कि कितने छात्र हिंदी और अंग्रेजी में उत्तीर्ण हुए, तो हिंदी और अंग्रेजी में उत्तीर्ण होने वाले, अब आपको ऑप्शन दे देगा ये, मान ले ये 22 दे दिया, 12 दे दिया, फिर इसके बाद आपको इसमें से दे दिया 12, 22 दे दिया, 12 दे दिया और, और 72 दे दिया और 130 दे दिया। तो यहां पर देखें, यहां पर सबसे पहले देखें, इस तरह का ऑप्शन दे दे तो हमारा जवाब क्या होगा, हमारा जवाब क्या होना चाहिए, किस रूप में हम ऐसे प्रश्नों के साथ निपटें जो हमसे किसी भी सूरत में गलत ना हो, किसी भी सूरत में हमारा जवाब गलत ना हो। तो ऐसी सिचुएशन में देखें, सबसे पहले जो बात अभी-अभी हमने डायग्राम से इस लहजे से समझने की कोशिश की गई है वो ये, वो ये कि अगर हिंदी और अंग्रेजी कह रहा है तो गणित के लिए ना तो रोका है ना तो कहा है। तो हिंदी और अंग्रेजी का मतलब हिंदी और अंग्रेजी का कॉमन क्षेत्र, तो हमारे लिए ये पूरा क्षेत्र होता है हिंदी और अंग्रेजी में उत्तीर्ण होने वाले बच्चों का, है ना। तो यहां पर देखो, ऐसे देखो, ध्यान से समझो, कई कई लोग कैसे गलत कर जाते हैं, सारे ऑप्शंस इसमें चुन लिए जाते हैं बारी बारी से, ठीक है। कुछ लोग तो ऐसा देख लिए कि 12 और 10 22 हो रहा है तो 22 को सही जवाब कर दिए, कुछ छात्र ऐसे होते हैं कि 10 वाला छोड़ दिए, हिंदी और अंग्रेजी दो में कॉमन 12 को ले लिए, वो ये जवाब देकर आए, ठीक है। लेकिन याद रखना जो 12 या 22 है ये क्या है? ये प्रतिशत है। ये क्या है? ये प्रतिशत है, क्योंकि इसने कहा है कि नीचे 600 छात्रों के तीन विषय में उत्तीर्ण होने का प्रतिशत दर्शाया गया है। तो ये क्या है? ये उत्तीर्ण होने वाले का प्रतिशत है, जबकि ये 12 प्रतिशत है, ये 10 प्रतिशत है और दोनों मिलकर के 22 प्रतिशत है। जबकि हमसे प्रश्न पूछा गया है कितने छात्र हिंदी और अंग्रेजी में उत्तीर्ण हुए, तो हमें छात्रों की संख्या पूछी गई है, उनका प्रतिशत नहीं। तो पहला दो तो प्रतिशत है ना, तो ये दो तो गलत हो जाएँगे निश्चित रूप से, क्योंकि हमसे संख्या पूछा गया है। अब संख्या की अगर बात करें तो दोनों में कॉमन है 22 और 10, बा-, 12 और 10 22 प्रतिशत हैं। तो 600 का 22 प्रतिशत या 22 गुणे 6, ठीक है, तो 6 दूनी 12, 6 दूनी 12 एक 13, 132 छात्र हो जाएँगे। अब 132 छात्र नहीं है, फिर भी स्टूडेंट सोचता है कि दूसरा जवाब तो हो ही नहीं सकता, तो 132 के नजदीक कौन है, 130, ये दे देता है। जबकि आप हिसाब लगा रहे हो तो भैया एकदम फैक्चुअल हो तभी सही है, लगभग में नहीं चलेगा ना। तो यहाँ पर, यहाँ पर ए वाला भी जवाब गलत हो जाएगा। यहाँ पर वास्तव में जो ऑप्शन दिया गया है उसके अकॉर्डिंग हमारा बेस्ट जवाब 72 है। क्यों है, ध्यान से समझ लेना। एग्जाम में जब ऐसा प्रश्न आया था तो बहुत सारे स्टूडेंट गलत करके आए थे, जबकि था कुछ भी नहीं। याद रखो, हिंदी और अंग्रेजी का मकामन क्षेत्र ये है, ये निश्चित रूप से सही है, लेकिन अगर ये 22 परसेंट का रिजल्ट 132 अगर ऑप्शन में नहीं है तो इसका मतलब ऑप्शन के अकॉर्डिंग हो जाता है कि हिंदी और अंग्रेजी का मतलब केवल हिंदी अंग्रेजी, और केवल हिंदी अंग्रेजी में फिर ये निकल जाएगा, यानी ये 12 प्रतिशत लिया जाएगा और 12 प्रतिशत की संख्या क्या हो जाएगी, बारह छंग बहत्तर, यानी यहाँ पर हमारा जवाब 72 इज राइट आंसर, 72 हमारा सही जवाब होगा। लेकिन, लेकिन इसके साथ इस बात को निश्चित तौर पर समझ के रखना कि अगर यहाँ पर 72 और 132, 132 दोनों ऑप्शन में रहेंगे तो इस प्रश्न का जवाब 132 होता है, 72 नहीं। 72 कहाँ है? कंडीशनल जवाब में 72 दिया गया है, ठीक है।
तो वेन डायग्राम में इतने तरह के क्वेश्चंस आएँगे और ये सारे जो हमने आपको थॉट क्लियर करवाए हैं ना, जब ये प्रैक्टिस सेशन चलेगा तब देखना कि आप इन्हीं शब्दों की सहायता से, तरीकों की सहायता से कितनी आसानी के साथ वेन डायग्राम के क्वेश्चंस सही चुनते हैं। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली क्लास में अगले चैप्टर के अगले शानदार कॉन्सेप्ट को लेकर। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद।